कक्षा बारह के सभी विद्यार्थियों, आज मैं आपको biology का एक ऐसा पेपर बताऊंगा जो कि परीक्षा हाल में आपको सुबह है ना आज ही देखने को मिलेगा। शत प्रतिशत सारे के सारे क्वेश्चन इसमें से फंस रहे हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। अनिषेचित अंड से बीज का विकास कहलाता है एपोगेमी। मृत्यु दर एवं जन्म दर का प्रतिशत अनुपात को कहते हैं जैविक इंडेक्स। कवक का पादप जड़ों के साथ सहजीवी संबंध का उदाहरण है माइकोराइजा। कौन सा एंजाइम अनुवांशिकी अभियांत्रिकी में सहायक है? एमआरएनए। पौधों की वृद्धि के लिए सर्वाधिक उपयोगी मृदा है दोमट मृदा। यहाँ से आप देख सकते हैं ये, ठीक है, बढ़िया से कंप्लीट करना है बच्चों, है ना, ये यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर पहले रिक्त स्थान में आपको अंडा से भरना है, दूसरे में मटर आ जाएगा, तीसरे में आपका जैव उर्वरक है, पीसीआर का सर्वप्रथम कैरी मुलिस आ जाएगा, बीटी का जाएगा जैव विष, इकोलॉजी का सर्वप्रथम एक जाएगा इकल। इसके बाद में ये यहाँ से चलिए आगे बढ़, जोड़ी की हम बात करें तो प्रोटेस्ट ग्रंथि का जाएगा यूरिथ्रा, प्रतिजैविक का जाएगा आपका अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, पटाऊ संलक्षण का जाएगा तेरह।
पूरा भर दिया है ताकि आपको कम समय में पूरी जानकारी मिल जाए। ये देखो यहाँ से हो गया इतना पूरा भर दिया है। और पहला जो है सत्य सत्य में ये आपका असत्य रहेगा, दूसरा सत्य रहेगा, तीसरा, चौथा और पांचवा, पांचवा गलत रहेगा, बाकी सब सत्य देख लीजिए आप। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ से ये ट्रू फॉल्स इंग्लिश वालों के लिए मनुष्य के वृषण के अनुप्रस्थ काट का न केवल नामांकित चित्र बताना है आपको। यहाँ से अपन बात करेंगे शुक्राणुजनन क्या है, संक्षेप में शुक्राणुजनन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। जनसंख्या विस्फोट की कौन के कौन कौन से कारण हैं, एक्रोसोम के कार्य, आईयूडी क्या है, गिफ्ट क्या होती है, समजात अंगों को उदाहरण सहित बताइए, समवर्ती अंगों को उदाहरण सहित। ठीक है, इतना हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन तक। इसके बाद में ये आपका हो जाएगा समवर्तिता क्या है, अपूर्ण प्रवाहिता को अपने शब्दों में सब उदाहरण से ही समझाइए, निषेचन को परिभाषित कीजिएगा, सुजनिकी को परिभाषित, प्रतिजैविक क्या है, ऊर्जा प्रवाह, अंडाणुजनन का नामांकित चित्र बनाइए, शुक्राणुजनन का नामांकित चित्र का आरेख बताइएगा आपको, लुप्त प्राय या संकटापन्न प्रजातियां किसे कहते हैं, जब एक सामान्य स्त्री का विवाह एक वर्धंत पुरुष के साथ होता है तो उससे उत्पन्न होने वाली संतान में वर्धंतता की अनुसंधान गति को समझाइए। ठीक है, यदि ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सोलह देख सकते हैं, व्यवसन क्या है, इसके प्रमुख कारण लिखना है। कैंसर क्या है, इसके प्रमुख कार प्रकारों को बताइएगा। पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटकों को समझाइए, खाद्य जाल को सचित्र समझाइए। ठीक है, इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, मानव जीनोम की परियोजना क्या है, इसके प्रमुख उद्देश्य, जेनेटिक कोड क्या है, इसकी विशेषता है, आनुवंशिक अभियांत्रिकी किसे कहते हैं।